हेलो एब्रिवान विल्कम बाक तो मैं चानल इन टोडेश लिक्चर विया गोगीं टो डिस्कूस मेंस्ट काइंड आप आपका इंडेपेंडेंट परसन होता है मेंस कंपनी के साथ उनका कोई भी रिलेशन नहीं होता डारेक्ली और इंडारेक्ली ठीक है आप उनको अलग से रेमुरेशन देंगी प्लस जो आपको ऑडिटर है उसकी क्वालिफिकेशन क्या भी वह सीए होना चाहिए प्लस प्रैक्टिस होना चाहिए है ना बट इंटरनल इनके केस में थोड़ा सा कुछ डिफरेंस है क्या कहते है वो डिपेंडेंट होगा मींस इंटरनल नेम से क्या समझ रहे हैं कि इंटरनली कोई स्टाफ मेंबर है या वू परफॉर्म और ऑडिटिंग वो खुद ही मतलब इतना से पोज़ते हैं जिसको अकाउंस की बड़ी ज्यादा नौलेज है तो वहीं आपकी ऑडिटिंग करता है इंटरनल स्टाफ में से ही मेंबर होता है ठीक है सेकिंड इनको सेम सालरी ऐस अब अधर मेंबर दी जाते हैं जैसे आप बाकी मेंबर पो सालरी देते हैं इनको भी आप सालरी दोगे थर्फिंग इनके लिए चार प्रियाड़ केक क़रते हैं योच कांके इनको बóriaटितले आप नहें आप जाते हैं इसलिए चाहते हैं इंटरनल आपने विस अगज़ेते हैं आपके इंस्टिउशन है उसी कंपनी का ही वो परसन क्या होता है स्टाफ मेंबर होता है अलग से आप उसे हायर नहीं कर रहे हो means इंटरनल रिलेशन जाहिए के साथ नेच्स के एते हैं अप उसे क्या देंगे इसालरी देंगे और आप वी कन से रहे मुझे रहे मुझे रहे मुझे रहे मुझे अप उसे क्या होना चाहिए होना अगर नहीं है तो भी चलेगा The internal auditor examines only the accounts of employer and need not to submit any report और ये report भी कोई submit नहीं करनी के Means ये क्या से होते हैं आपका internal staff होता है ठीक है और इमका जो relation होता है company के साथ मतलब ये क्या होते है company के ओपर depend होते है Second thing क्या है हमने क्या कहा इनको आप जैसे बाके अबे members को salary देते हो ना इनको भी आप salary दोगे CA होना mandated नहीं होता इनके लिए report त्यार करके अपने employee को देना mandatory नहीं होता चीक है I hope आपको internal audit समझ आगया होगा चल्ड अब next करते है हम external audit देखो external audit में क्या होता है कि ऐसी audit है जो कौन कर रहा है कोई भी relation नहीं होता ठीक है जो आप auditor appoint कर रहे है ना company के साथ किसे भी तरह का कोई personal relation नहीं होता second thing CA होना mandatory है आप इनको अलग से separate से क्या देते है revelation provide करवाएंगे last आप जब auditor audit कर लेगा after then उससे क्या करना होता है करने पड़ती है जो कि internal auditor के case में नहीं था उसने सिर्फ accountant टाइप होती है वह auditor है इंटरनल ही थे वह इंटरनल जमें है और उनको मतलब CEO होना important नहीं था qualified है और तब भी है अदर्वाइस okay है उनको सिंपल हम सालरी देते हैं जैसे अधर स्टाफ को देते हैं लास्ट उसमें था कि आप audit रिपोर्ट उन्हें नहीं त्यार गड़ती थी इसमें सब कुछ reverse चलेगा चलो एक बार discuss करते क्या किया रहेंगी it is the inspection of books of accounts of an organization by an independent कैसा होना चाहिए वो इंडिपेंडेट एंड क्वालिफाइड चार्टेड अकाउंटेड डिग्री उसके पास यह कि मुना मेंडेटरी है और वो certified auditor होना चाहिए तो ऑडिटर इस नौट रिलेटेड पर्सनली इन एनी मैनर तो बें और ऑगनाईजेशन अगनाईजेशन देखो इंडिपेंडें ऑडिटर मस्ट बेंडिपेंड फॉंग ठीक है और इस फ्री टो डिफाइड देखो इन एन परीडिपेंड प्रीटर्माइंट फी पहले से डिसाइड पी इसकी फीज क्या होगी जो की वो सर्विसेज देखा ठीक है मतलब कि उन्हें हम सालरी निदेख पर उनकी अपनी फी एक ही टाइम पर काफी सारी ओगनाइज़ेशन की ऑडिटिंग की जाती है इनके द्वारा अट टाइम एंड गिप देर रिपोर्ट और इनको रिपोर्ट भी तयार करके अपने अपनी मैनेजमेंट को प्रोवाइड करनी होगी है जिक है सबोस एक्स कंपनी है कोई इसकी ऑ इसकी स्थपयूर्ज स्कूर्टिनी ओफ गौंट अंच पर केंश पिरेट ओनर beamड़े कcular सिर्फ alan इसकी ऑडेमी अार पनी क्यु आधा पा laughing है कि अध। तरहां कि audit है कोई interim audit है को continuous audit है को प्रियोडिकल audit है ना तो यह वही बोल रहा है कि जो external auditors होते है जनली यह क्या करते है एक्जामिक करते है final accounts मतलब at the end में करेंगे for the financial और इन ही audit को हम क्या कहते है independent audit obviously क्योंकि करने वाला परसन कौन है external party है ना अब ऐसा क्यों पोलते है क्योंकि इनका जो auditor है ना वो कैसा होते है आपका independent छीक है company के साथ नों को रिलेशन नहीं होता that's why we can say that it is on knowledge independent audit इसमें हमने four to five things discuss की है first thing हमने discuss की है कि वो independent होना चाहिए कौन auditor second thing CA होना चाहिए फिर personally कोई भी relation नहीं होना चाहिए company के साथ ठीक है और इनको क्या अगर pre-determined fee fix कि जो यह services provide करेंगे इनको के बतले में क्या देंगे fees देंगे चीक है और एक ही time पर काफी सारी organization के audit कर सकते है external auditors last में इन्हें क्या करना होता report submit करवानी होती है concern management को और यह final accounts के examination करते है for the financial year and lastly it is also known as independent audit चीक है तो I hope आपको यह internal and external audit के meanings clear होगे होंगे next lecture में we will discuss the difference between internal and external auditor I hope you like this video thanks and have a wonderful day